आज हम बात करेंगे कि शनी देव का जो बीज मंत्र है वो कब हमें जाप करना चाहिए और मेडिटेशन हमें किस वक्त करना चाहिए पहले तो हम ये दोस्तों ये बात करेंगे कि शनी देव का जो बीज मंत्र है वो आप कोशिश कीजे पहले तो अब शनी देव का बीज मंत्र है क्या वो आपके स्क्रीन में आपको शो कर रहा हूँ वो आप नोट कर लीजे तो आपको शनी देव का जो बीज मंत्र है वो आपक सूरज जलने के बाद बीज मंत्र को जाप करना चाहिए आप अगर शनीवार को शनीदेव की पूजा भी करने जाते हैं आप कोशिश करें शाम को ही जाएं पूजा करने शनीदेव को जो पूजा है या बीज मंत्र है या जाप है कुछ भी आप करें तो वो शाम को आपको करन चाहिए तो अगर शनीवार को आप जाते हैं मंदिर शनीदेव को पूजा करने जैसे शनीदेव की देल जड़ाने या शनीदेव को बादाम जड़ाने कोई भी अगर शनीदेव के लिए अराधना करने जाते हैं तो आप कोशिश कीजिए आप शाम को जाएए और जैसे आपक तो आपको जी किजिए सुने से पहले आप इस चाप कर लें तो दोस्तो आज हम यह भी बात करेंगे कि मेडिटेशन कब करना चीए कुछ लोग कहते हैं मेडिटेशन सुबह सुबह करें चीए वह रहता है या भूर टाइम जो बूर जो होता है अग्दम सुबह सुबह प्राता उस टाइम करना चीए दोस्तो मेडिटेशन जो है वह कनेक्षन है वह आत्मा के साथ कनेक्टिविटी होती है आत्मा अपर मात्मा से से मिलने की कोषिश करतान तो смож jsum जो है वह जो है वह सूरी है ठीक है है या और जब करते हैं जब करते हैं इसको तो हम सूर्य को अपने शूरे को हम 12,000 में ले जाते हैं और दोस्तों अगर हम वो चीज दिन में करेंगे तो अगर हमारा सूर्य सूरी क्ठें जोपिटर जो है, फाइन्स का कारक है, पैसे का कारक है, लेकिन मैं कहूंगा, जो सूर्य है, वो जो में उर्जा है पूरे ब्रह्मान में, जो सूर्य है, और सूर्य जो है, वो फाइन्स और मनी का कारक है, अगर आप दिन में मेडिटेशन करेंगे, तो there will be financial loss, दिन में कौन मेडिटेशन करते हैं, जो योगी होते हैं, जिनको पैसे की जरूरत नहीं है, तो जो योगी होते हैं, उनको पैसे की जरूरत नहीं होती है, तो वो दिन में मेडिटेशन कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको मेडिटेशन करना है, आप हमेशा सूर्य ज़लने के बा तो सूरे का प्रभाव दिन में जादा होता है और अगर आप meditation कर रहे हैं दिन में तो इसको मतलब सूरे जो है आपके 12th house में जाएगा और 12th house is for losses 12th house is for meditation तो जब आप 12th house पे सूरे को ले जाएंगे और वो दिन के टाइम में तो उस टाइम पे it will cause financial losses तो आपको meditation हमेशा सूरज ढलने के बाद करना चाहिए और दोस्तों अगर आप लोगों कोई भी सवाल है इसके related आप comment section मेरे से जरूर पूछिए मैं उसका जवाब दूँगा तो मैं फिर मिलता हूँ अगले वीडियो में आप लोगों से नमस्कार